चलिए दस के दमदार ट्रेड्स में आपका स्वागत है और रोज़ की तरह आज हमारे साथ एक दमदार पैनल यहाँ पर जुड़ने वाला है और सबसे पहले हमारे साथ जो पिछले शो से मानस और प्रकाश कंटिन्यू करेंगे, उसके अलावा सचिन को जोड़ेंगे ट्रेडबुल से और उनकी ट्रेड्स लेंगे और उसके अलावा विकास सालुंके भी होंगे हमारे साथ निर्मल बंग से और बिग मार्केट वॉइसेस में आज हमारे साथ जुड़ने वाले हैं डायमेंशंस कंसल्टिंग के सीईओ अजय श्रीवास्तव, अपने बेबाक व्यू के लिए जाने जाते हैं वो। उनसे बात करेंगे कि इस मार्केट में इस समय कहाँ अपॉर्चुनिटी है, कहाँ आपको ट्रेड्स अवॉइड करने हैं। लेकिन एक बार ज़रा मार्केट का हाल देख लेते हैं और आज काफ़ी volatility, typical weekly options expiry का दिन, मार्केट एक रेंज को रिस्पेक्ट कर रहा है। और जो सुबह आपके लिए एक स्ट्रेटजी सजेस्ट की गई थी सत्रह हज़ार अस्सी के करीब बाय करिए और सत्रह हज़ार पचास के करीब स्टॉप लॉस रखिए। देखिए सत्रह हज़ार पैंतालीस तक जाके घुमा है वो, तो ऑलमोस्ट वो, वो स्टॉप लॉस लेवल के करीब ही है वो जो लो था। और बैंक निफ्टी उनतालीस हज़ार नौ सौ उन्नीस पर इस समय मिड कैप इंडेक्स में लेकिन हरियाली है, लेकिन कमज़ोर कड़ी मार्केट की। फिर निफ्टी आईटी एक बार वीरू।
जी हाँ, निफ्टी आईटी इस बाजार की कमजोर खड़ी, बट आज थोड़ा सा अगर आप देखें सत्ताईस आठ सौ पचास से एक इंट्राडे पुल बैक इसने लिया है। पर अनुज, आप और मैं कल से Bajaj Finance पे काफ़ी बात कर रहे थे और काफ़ी डिस्कशन हुआ था।
हम्म, बिल्कुल।
Bajaj Finance का जो पुल बैक है वो इतना सीरियस हो गया है कि फर्स्ट टाइम ये जा रहा है अब अपने ट्वेंटी डी की ट्रेजेक्टरी के पास, नज़दीक, बहुत पास नहीं है अभी, अभी भी वहाँ से दूर है, बट इसके लिए वो उतना बड़ा होता नहीं है। I mean तीस पैंतीस रुपए का अंतराल जो है वो इतना बड़ा होता नहीं है। हमारे साथ पैनल आपकी स्क्रीन पे है जो करेगा बातचीत आपसे।
तीसरा तीसरा बार एक्चुअली, सॉरी वीरू, तीसरा बार है ये, तीसरा तीसरा पॉजिटिव बार है ये बिल्कुल Bajaj Finance पे आज।
अमित, हाँ हाँ, थर्ड,
और काफ़ी लगातार रेड बार बने थे और थर्ड थर्ड रेड बार है और काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। देखिए आपकी स्क्रीन पर अभी भी काफ़ी बेरिश रहा है स्टॉक का चार्ट, लेकिन हाँ आज कल परसों तीन दिन तक लगातार बाइंग आई है इसमें।
हाँ हाँ जी हाँ, मैं मैं देख रहा हूँ अनुज, मेरे स्क्रीन पे इसकी सारी कॉल्स, इनफैक्ट तीन चार स्ट्राइक्स में बहुत एक्टिविटी है। उनसठ छः छः एक छः दो बासठ सौ तक के कॉल में काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक्टिविटी है। मेरी जो पूरी की पूरी ऑप्शन स्क्रीन है वो डोमिनेट कर रहा है इस वक्त Bajaj Finance. Let's begin with Bajaj Finance. Fresh perspective, क्योंकि हमारे साथ प्रशांत सावंत का है। प्रशांत, गुड मॉर्निंग, कार्यक्रम में स्वागत है आपका। Prashant, you take on Bajaj Finance. ये मंच, अच्छा सचिन है मेरे ख्याल से अभी, माफ़ी चाहूँगा सचिन, आपका टेक uh, इस ट्रेड पे क्या करना चाहिए अगर आप हैं इस पे लॉन्ग हैं और ये ट्वेंटी डे की ट्रेजेक्टरी को जा रहा है टच करने के लिए, आपका एक Bajaj Finance पे व्यू और दो आपके कन्वर्शन ट्रेड्स।
Good morning Varun ji good morning Anuj ji. I think ये पर्टिकुलर ट्रेड सेटअप हमने कल भी डिस्कस किया था इसी पर्टिकुलर you know पहला सौदा के शो में। एंड क्लियरली uh, जिस तरीके से यहाँ पर एक इनहेरेंट स्ट्रेंथ एग्जिबिट हो रही थी पिछले दो दिनों से तो फॉलो थ्रू मोमेंटम की ही एक्सपेक्टेशन थी कल के सत्र में। एंड लगभग आई थिंक अराउंड 5900 की बात हमने की थी। मुझे लग रहा है वो पर्टिकुलर ट्रेजेक्टरी अभी भी यहाँ पर वैलिड है ओपन है। तो यहाँ पर अभी भी लॉन्ग पोजीशंस रिटेन करने की या बिल्ड करने की सलाह होगी। स्टॉप लॉस आपको यहाँ से लगाना चाहिए अराउंड 5820 के आसपास। एंड जिस तरीके से फ़िलहाल मार्केट में रिकवरी आ रही है तो फ्रेश लॉन्ग पोजीशन भी ऐड किए जा सकते हैं। ऑन द हायर साइड 5900 5920 मुझे लग रहा है एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन होगा, जहाँ पर आपको अपनी पोजीशन रिव्यू करनी चाहिए। अगर हम दो ट्रेड्स के बारे में बात करें।
गुड मॉर्निंग सच सचिन, एक मिनट एक मिनट एक मिनट सचिन, रुकिए रुकिए रुकिए, आ रहा हूँ आपके ट्रेड पे आ रहा हूँ। एक बार पहले मुझे एक ट्रेड और रिविजिट करनी है, उसके बाद आऊँगा आपकी ट्रेड पर। एक बार वो कोफोर्ज का उनतालीस सौ का पुट लेकर आइए।
बता दें कि Money control पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Money control की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।